आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, स्टडी Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे आ, कुछ पॉइंट्स की। नीतीश कुमार की हम बात करेंगे, ठीक है, और काफी कुछ हम बताएंगे। जैसे जनता दल यूनाइटेड नहीं, अब जनता दल यू टर्न पार्टी बहुत लोग बोल रहे हैं। नीतीश कुमार को कह रहे गिरगिट रेट न दे देना चाहिए, बहुत कुछ बोला जा रहा है नीतीश कुमार के बारे में। अब जो चीफ मिनिस्टर वाला इश्यू है वो मैंने कवर कर लिया, आज ही लेक्चर आया है। लेकिन इसके अलावा क्या बात करेंगे दोस्तों, मैंने एक इंटरव्यू लिया है विशाल कालरा के साथ, जो जर्नलिस्ट है विशाल कालरा सर, उनके साथ मेरा एक इंटरव्यू आया है। मैंने dark reality of coaching centres बताई है। वो पूरा इंटरव्यू आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में LINK दिया है, तो उस LINK को जरूर क्लिक करें, आपको जरूर बहुत ज्यादा फायदा होगा। वो आपको एक एक चीज बता देगा कि आखिरकार प्रॉब्लम्स क्या है यूपीएससी में, ठीक है। तो यहां पे हम बात कर रहे हैं जनता दल यूनाइटेड, आरजेडी और बीजेपी। तो एक एक करके पॉइंट्स को देखते हैं जिससे आप समझ लेंगे। लेकिन उससे पहले हमारा शानदार यूपीएससी का कोर्स आप अवेल करें। 200 प्लस आज लाइव सेशन, टेस्ट सीरीज 25 से 35, करंट अफेयर्स के साथ रिकॉर्डेड। 11 फरवरी से क्लासेस शुरू होगी। सिर्फ सात सौ सत्तर रुपए का कोर्स है। इस बार हम आपका यूपीएससी निकलवाएंगे। So the first thing is कि क्या हो रहा है। पहले नीतीश कुमार के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। बख्तियारपुर उन्नीस सौ इक्यावन में इनका जन्म हुआ। मैं मेरे बहुत आइडियल नेता थे, थे हाँ थे कह सकता हूं मैं, क्यों अब नहीं है नीतीश कुमार को, क्योंकि बहुत कम ऐसे नेता हैं जो डेवलपमेंट की बात करते हैं, जो उस मुद्दे पे चले रहते हैं, ठीक है, और जिनकी उतनी क्वालिफिकेशन है। Nitish Kumar was one of them. मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं कि नीतीश कुमार के पिताजी जो थे वो आयुर्वेदाचार्य थे, आयुर्वेदिक डॉक्टर थे और काफी ज्यादा फेमस थे गांव में। तो नीतीश कुमार बताते हैं कि मैं पुड़िया ऐसी बांधता था ना कि कोई खोल नहीं सकता था, जब मैं जब मेरे पिताजी जो है वो दवाई देते थे। माताजी बताती हैं कि कुछ भी होता था फेंक देते थे, ये कुएं में जब निकलते थे ना बर्तन वर्तन सब फेंक देते थे कुएं में। तो जब भी कुएं खाली करते थे तो काफी कुछ निकलता था। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थे नीतीश कुमार पढ़ाई में, extraordinary. Bihar college of engineering, जिसको एनआईटी पटना एआई ट्रिपल ई से एफिलिएटेड है ना एनआईटी, वहां से इन्होंने इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की। बिहार स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में काम किया। मन नहीं लग रहा था इनका काम में। पढ़ाई में इतने मैथ्स इनकी इतनी शानदार थी कि सौ में से सौ हर वक्त निरंतर बोर्ड में एग्जाम दे रहे थे। टाइम अप हो गया, एग्जामिनर ने कॉपी छीन ली, बड़ा दुखी हुई है। तब ये बताया अपने गुरुजी को, बोले कि मेरे सौ में से निन्यानवे ही आएंगे क्योंकि कॉपी छीन ली, और सौ में से निन्यानवे ही आए। बाद में ये जो नीतीश कुमार के साथ एक्सपीरियंस है ना, ये इतना ज्यादा था कि इन्होंने पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा देना शुरू कर दिया कि आप पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा लो, किसी की कॉपी ना छीनी जाए, टाइम की वजह से किसी की एफिशिएंसी ना कम हो। एक बार नीतीश कुमार अपने दोस्त के साथ पटरी क्रॉस कर रहे थे, मालगाड़ी जैसे ही क्रॉस करने लगे तो मालगाड़ी चल दी। तो नीतीश कुमार पे इस पर बहुत गहरा असर पड़ा, मरते मरते बचे। तो उन्होंने फिर ओवरब्रिज बनवा दिए थे, ठीक है, बहुत सारे बिहार में। तो बहुत सारे एक्सपीरियंस है नीतीश कुमार के। नीतीश कुमार की जो शादी वो एक मिसाल है। मंजू देवी से जो शादी हुई थी इनकी, दहेज के सख्त खिलाफ थे, शादी करना नहीं चाह रहे थे। स्टूडेंट पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा एक्टिव थे, हाईली एक्टिव पर्सन।
थ्री इडियट्स वाले तीन दोस्त थे इनके, और नीतीश कुमार को काफी कहते थे कड़वा बहुत बोलता है, क्योंकि ये सच बोलते थे और सच कड़वा होता है। तो नीतीश कुमार जो है, जब इनकी शादी हुई थी 1973 में, 1973, तो ये बिल्कुल शादी के खिलाफ थे। अब देखिए बिहार में ना आपको दहेज बहुत, दहेज, दहेज का मीटर होता है, दहेजो मीटर, आपको पता है ना, बिहार में भयंकर डाउरी चलती है। नीतीश कुमार एक मिसाल है। कैसे मिसाल है? पहले तो शादी करना नहीं चाह रहे थे, फिर जब शादी की पता चला कि इन, इनकी शादी जो है, मतलब आप ये समझिए कि इनके मां बाप ने, मतलब जो दूसरा लड़की का परिवार है, स्वेच्छा से दहेज दिया है, सब के सब लौटा दिए थे कि हमको आपकी बच्ची चाहिए, हमको आपकी बेटी चाहिए, हमको पैसा नहीं चाहिए, समझ रहे? और उसके बाद इन्होंने कोई धूमधाम से शादी नहीं की, इन्होंने कोर्ट मैरिज की, सिंपल कोर्ट मैरिज। परिवार को वक्त नहीं दे पाते थे, इलेक्शन लड़े, दो बार हारे। तीसरी बार इन्होंने अपनी पत्नी से बोल दिया था कि देखो अगर इस बार मैं इलेक्शन हारा तो मैं वापस चला जाऊंगा, मैं नौकरी करूंगा, मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। बट उन्नीस सौ पचासी में इलेक्शन जीत गए। Rest is history. Lal Bahadur Shastri, Lal Bahadur Shastri की जी का जब देहांत हुआ था तो रात में तीन बजे, नाइन्थ में पढ़ते थे उस समय ये, रात में तीन बजे जो है वो आ, मतलब नाइन्थ में कह रहा हूं कि आ, मतलब तीसरी चौथी में पढ़ते थे, तो रात के तीन बजे ये अपने गुरुजी को जगाने गए कि लाल शास्त्री जी नहीं रहे, शास्त्री जी का देहांत हो गया, चलिए कुछ करिए, उठिए। ऐसा हिसाब किताब था। हाँ, नाइन्थ में ही पढ़ते थे, ठीक है, तेरह साल के तो उस समय। तो आप ये समझिए कि नीतीश कुमार का जो जीवन रहा है वो बहुत बढ़िया रहा है। और नीतीश कुमार डायनेस्टिक पॉलिटिक्स में विश्वास नहीं करते। इनके जो बेटे हैं, जैसे लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव, अमित शाह के बेटे जय शाह, मतलब आप डायनेस्टिक, भाई सोनिया गांधी के बेटा बेटी प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, हर जगह आपको डायनेस्टिक पॉलिटिक्स मिलेगी, हर पार्टी में आपको डायनेस्टिक पॉलिटिक्स मिलेगी। नेता का बेटा ही नेता बनेगा, ये कहां लिखा है? बट है। लेकिन नीतीश कुमार के बेटे इंजीनियर हैं, निशांत कुमार, वो डायनेस्टिक पॉलिटिक्स में नहीं है, he is an engineer, और उनको पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, एक ही बेटा है। तो ये चीज है। सुशास-, सुशासन बाबू के नाम से जाने जाते थे नीतीश कुमार। आप ये समझिए कि जब समता पार्टी बनाई, लाल, लालू प्रसाद यादव के साथ काम किया, लालू प्रसाद यादव के साथ काफी करीब थे, बट बाद में पता चला 1990 से लेकर 2005 तक आरजेडी राष्ट्रीय जनता दल रहा, लालू प्रसाद यादव सीएम, चारे घोटाले में फिर उनको हटना पड़ा तो राबड़ी देवी सीएम। लेकिन नीतीश कुमार को यह देखा कि ये तो जंगल राज हो गया है, किस तरीके से। आपको पता ही है कि बिहार का 1990 से लेकर 2005, आप सुबह जाओगे शाम को आओगे, पता ही नहीं चलता था। मैं 2002 में था, इतनी दिक्कतें थी, कौन कब किडनैप हो जाए, बड़ा मुश्किल था। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब थी, बहुत ही ज्यादा खराब। उस समय नीतीश कुमार के पास सत्ता आई 2005 में, और 2005 से लगातार उन्होंने काम किया और 2012-13 तक बहुत ही बढ़िया काम किया।
2010 तक। लेकिन 2014 के बाद उनकी क्रेडिबिलिटी घटी, जहाँ पे लोकनीति सर्वे हुआ था 70 परसेंट चाहते थे 2014 में सीएम बने नीतीश कुमार। 2020 में वो घट के खाली 36 परसेंट हो गया, है ना? बल्कि जो तेजस्वी यादव है उनका परसेंटेज ज़्यादा हुआ है। ऐसा क्या हुआ? नीतीश कुमार जो है वो एकदम से क्यों ऐसे हो गए? देखिए 2005 से लेकर शुरुआत के 10 साल ये एनडीए के साथ ही थे। आपको पता ही है कि मॉरल हाई ग्राउंड नीतीश कुमार का बहुत ज़्यादा था। आ, ये समझिए कि जब रेलवे एक्सीडेंट हुआ था ममता बनर्जी के समय 2001 में वेस्ट बंगाल में दो जो है वो जाने गई थी। नीतीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया था रेल मंत्री से, आप समझ रहे हैं? लेकिन उसके बाद एग्रीकल्चर मिनिस्टर बनाए गए। बट वही कह रहे हैं कि वो मॉरल हाई ग्राउंड अब कहीं दिखता ही नहीं है। जो नीतीश कुमार ये बोले थे कि मैं मर जाऊँगा लेकिन एनडीए के या बीजेपी के साथ नहीं जाऊँगा, वही नीतीश कुमार बीजेपी के साथ गठबंधन बना के बैठ गए हैं। अमित शाह ने भी सेम चीज़ कही थी। तो दोनों एक दूसरे का तो ये चीज़ है। 2014 में नीतीश कुमार ने इस्तीफा दिया था, क्यों? एनडीए से अलग, इस्तीफा कह रहा हूँ, एनडीए से अलग हो गए थे, बीजेपी से अलग हो गए थे, क्योंकि वो नरेंद्र मोदी पर सहमत नहीं थे कि नरेंद्र मोदी कैसे पीएम बन सकते हैं। तो ये जो पॉलिटिक्स थी 2005 से जो लगातार चली आ रही है, और अभी तक नीतीश कुमार, देखिए पॉलिटिकल दिमाग तो आप समझ ही गए होंगे कि अभी तक नीतीश कुमार सीएम है, उनको कोई हटा नहीं पाया है। यह बहुत बड़ी बात है भाई। देखो जो भी आप बोल दो, पलटू राम बोल दो, अल्टू राम बोल लो, लेकिन भैया 2025 तक तो सीएम रहेंगे ही रहेंगे। हालाँकि मेरा मानना यह है कि इनको किसी के साथ नहीं, इनको तोड़ ही देना चाहिए था और बोला कि दोबारा इलेक्शन कराओ, वो ज़्यादा एक वो बहुत बढ़िया होता। ये चीज़ है। पर देखिए बहुत समय से ये सीएम रहे हैं, ये हमको नहीं भूलना चाहिए, ठीक है ना। जैसा कि हमने बताया कि सीएसडीएस लोकनीति का सर्वे 76 बोल दिया था, 60 परसेंट लोगों ने 2012 10 के दौरान बोला था कि हमको नीतीश कुमार दोबारा सीएम बनेंगे तो दोबारा आएँगे तो हम दोबारा सीएम बनेंगे, वही 36 परसेंट हो गया अब घट के। तो कहीं ना कहीं लोकप्रियता में कमी आई है। क्यों? क्योंकि वो सुशासन बाबू जो है ना, वो अब दिख नहीं रहे कहीं। बिहार में प्रॉब्लम अभी भी जारी है। बिहार कोई ऐसा नहीं कि गरीबी की प्रॉब्लम से उबर गया है, ऐसा नहीं हुआ है। बिहार में दिक्कतें बढ़ती ही जा रही हैं, दिक्कतें हैं, काफी ज्यादा हैं। तो हमको यह नहीं भूलना चाहिए कि प्रॉब्लम है। अब इधर से जो तेजस्वी यादव हैं वो जोर पकड़ रहे हैं। तेजस्वी यादव जब पहली बार नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के साथ आए तो उनके साथ कुछ बैठा नहीं, ठीक है। तब तेजस्वी यादव के तस्वीरें काफी वायरल हुई कि इनको राजनीति नहीं आती है, राजनीति के लिए गंभीर नहीं है। लेकिन अभी तेजस्वी यादव बहुत गंभीर दिखाई दे रहे हैं, वो रोजगार का मुद्दा उठा रहे हैं और युवकों में जो यूथ है उसमें बहुत ज्यादा लोकप्रिय है तेजस्वी यादव, वो लगातार आगे ही बढ़ते जा रहे हैं अगर आप देखोगे तो। तो तेजस्वी यादव को सपोर्ट यहाँ पे लोग दे रहे हैं। बट पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि 2025 में मुश्किल होगा तेजस्वी यादव को, बट एक बहुत बड़ा मार्क छोड़ेंगे। अब इसका देखिए आप, ये आरजेडी की जो सीटें हैं वो 75 तक पहुँच गई और जो जेडीयू की सीटें हैं वो 75 74 से सीधा 45 पे आ गई। नीतीश कुमार भले ही सीएम है, लेकिन यह नहीं भूलना चाहिए कि बीजेपी आरजेडी इक्वल तीसरे नंबर पे थी जेडीयू 2020 में जो विधानसभा इलेक्शन थे।
तो ये एक बड़ी दिक्कत है। लल्लन सिंह जब जा रहे थे बीजेपी के साथ, पार्टी अध्यक्ष बहुत ज़्यादा करीबियाँ बढ़ा रहे थे, उन्होंने लल्लन सिंह को ही हटा दिया कि नहीं भैया वहाँ नहीं जाना है। पार्टी है भैया, बहुत कुछ होता रहता। 2014 में उन्होंने इस्तीफा दिया क्योंकि पार्टी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया था। जीतन राम मांझी को बनाया, बट फिर आ गए, फिर एनडीए से उन्होंने छोड़ा। सुशील कुमार मोदी के साथ, मतलब एनडीए के साथ गए, सुशील कुमार मोदी के साथ आए वो। सुशील मोदी और नीतीश कुमार बहुत अच्छे दोस्त थे, बड़ी अच्छी जोड़ी थी 2015 से लेकर 2020 तक रहे। पर जब 2020 में इलेक्शन, क्योंकि बीजेपी का यहाँ पे अपर हैंड, पहले जेडीयू का अपर हैंड था, अब बीजेपी का अपर हैंड, तो सुशील मोदी नहीं सीएम, डेप्यूटी सीएम बने, ठीक है। फिर तोड़ दिया यहाँ पे 2022 में पार्टी, फिर 2022 में ये आरजेडी के साथ चले गए और फिर अभी जो है वो बीजेपी के साथ चले गए। तो ये बात तो सही है, पलटू राम टाइप का तो है ही, पॉलिटिक्स हो ही रही है यहाँ पे। बट फिर भी पॉइंट ये है कि सीएम जो है वो अभी तक बने हुए हैं, समझ रहे हो। और आपको बता दूँ कि जैसे यहाँ पे अगर वोट की बात करें, कास्ट की बात करें, तो कास्ट एक बहुत ही डिसाइसिव फैक्टर रोल प्ले करती है। जैसे अभी जो अपर कास्ट है और जो माइनॉरिटी भी है वो नीतीश कुमार से किनारा करते हुए दिख रहा है, बट फिर भी जो ईबीसी है, है ना, नॉन यादव ओबीसी, कुर्मी कुशवाहा, वो नीतीश कुमार से के साथ खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। और देखिए ये बहुत बड़ी दिक्कत भी है बिहार में और पॉलिटिशियंस के लिए बढ़िया, इसीलिए कास्ट सेंसस काफी बोला जा रहा है कि बिहार में तो कराओ ही कराओ, क्योंकि देखिए बिहार में जो कास्ट वोट देती है और जहाँ कास्ट आ जाती है वहाँ डेवलपमेंट रुक जाता है, है ना। हमको इन सबको छोड़ के जो है बिहार के विकास की बात करनी चाहिए। बट वो कहावत है ना कि you do not vote your, you do not cast your vote, you vote your caste, ये सही है, ठीक है ना। अब आरजेडी की अगर बात करते रहे, ठीक है, तो तेजस्वी यादव, मुस्लिम और यादव का जो वोट है वो कांस्टेंट है, वो आरजेडी को मिलता आया है। बाकियों के लिए ये वो युवाओं को निभा रहे हैं, लुभा रहे हैं तेजस्वी यादव। हालाँकि तेजस्वी यादव को यह कहना था कि हम तो पहले से ही बैठे थे मान के कि नीतीश कुमार जो है हमारे साथ नहीं जाएँगे, नीतीश कुमार जो है वो आ, कोई बात नहीं, लेकिन जेडीयू 2025 में रहेगा नहीं। अब वो कितना रहेगा नहीं रहेगा वो देखना पड़ेगा। लेकिन एक चीज समझ बता दूँ मैं दोस्तों, अगर वोट शेयर की बात करें ना तो तेजस्वी यादव का वोट शेयर ज्यादा बढ़ा है नीतीश कुमार के कंपैरिजन में। और दोनों पार्टी की भी अगर बात करें ना तो सात आठ वोट, सात आठ परसेंट वोट से इनकी आरजेडी आगे ही है, है ना। तो 2025 में जो विधानसभा इलेक्शन, 2024 में इलेक्शन, ये बहुत एक डिसाइसिव फैक्टर होगा। डिसाइसिव फैक्टर एक और चीज होगी, क्योंकि बीजेपी को भी पता पता है कि हमको भी जेडीयू की जरूरत है। पिछली बार 17 सीटों पे इलेक्शन लड़ा था जेडीयू ने, 17 के 17 जीती थी, 40 लोकसभा सीटें हैं। और इस बार बीजेपी को भी लग रहा है कि हमको कम सीटें आ सकती हैं, तो बहुत जरूरी है, क्योंकि लोकसभा की तो सारी सीटें जीतनी है ना, है ना। बीजेपी का तो यही टारगेट होगा ना कि जहाँ जहाँ से लोकसभा इलेक्शंस हो रहे हैं, जहाँ जहाँ पे भी है वहाँ की सारी सीटें हम जीते, ये चीज है। कर्पूरी ठाकुर को भी भारत रत्न मिला, सबसे बड़ी बात, राम मंदिर का मुद्दा उठेगा नीतीश कुमार, क्योंकि अब एनडीए के साथ है तो ज़ाहिर सी बात है कि जो बीजेपी के मुद्दे रहेंगे वो नीतीश कुमार उठाएँगे। और सबसे बड़ी बात है तो 2025 का विधानसभा इलेक्शन है, वो नीतीश कुमार जीतेंगे। अब यहाँ पे नरेंद्र मोदी हो सकता है इतिहास रच दें, 2025 में जवाहरलाल नेहरू के बाद तीसरे प्रधानमंत्री हो जाए, दूसरे प्रधानमंत्री हो जाए, बट इधर नीतीश कुमार भी इतिहास रच सकते हैं। भाई पवन कुमार चामलिंग हो गए, नवीन पटनायक हो गए, आ, वो, एक और थे, मैं नाम भूल गया उनका, मतलब 20 साल से ऊपर तक, हाँ ज्योति बसु, ठीक है, 20 साल से 24 साल 23 साल तक के सीएम। और अगर नीतीश कुमार फिर से सीएम 2030 तक रह जाते तो हाईएस्ट सबसे ज्यादा समय तक 25 साल, मतलब बराबरी कर लेंगे, तो आप समझ सकते हो। तो नीतीश कुमार को भी नरेंद्र मोदी की जरूरत है, नरेंद्र मोदी को भी नीतीश कुमार की जरूरत है। बट कहीं ना कहीं अगर आप देखो, सबसे बड़ा पॉइंट ये है ना दोस्तों कि नीतीश कुमार ने अब गिव अप कर दिया है। किस पे गिव अप कर दिया? अपनी पीएम पोस्ट पे। देखिए नीतीश कुमार को एक पीएम कैंडिडेट माना जा रहा था। अब अजीब बात है कि नीतीश कुमार ने ही इंडिया अलायंस बनाया था, मतलब आइडिया उन्होंने दिया था, पहली मीटिंग पटना में हुई थी। कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को लग रहा था कि वो, या सभी को लग रहा था कि पीएम फेस या कन्वीनर जो है वो नीतीश कुमार को बनाया जाएगा। 15 जनवरी को मीटिंग में राहुल गांधी ने कोई फैसला नहीं लिया। कन्वीनर जिसको बनाया जाता है मैक्सिमम चांसेस उसी के ही है पीएम बनने के। और नीतीश कुमार नहीं बने क्योंकि भाई 28 पार्टी हैं अलायंस में, ममता बनर्जी भी हैं, अखिलेश यादव भी हैं, नीतीश कुमार भी हैं। तो नीतीश कुमार को भी पता चल गया कि जिस तरीके से अलायंस जा रहा है, लगातार कांग्रेस के अंदर जो है वो ममता बनर्जी के खिलाफ बोलते हैं, ममता बनर्जी बोलती हैं कि आप कम्युनिस्ट के साथ हो, आप उनको ज्यादा स्पेस दे रहे हो, मीटिंग में आप उनको ज्यादा स्पेस देते हो। जिस ज्योति बसु से लड़के, जिस कम्युनिस्ट पार्टी से लड़के हम बंगाल में आए, हम उनके साथ कैसे इलेक्शन, ये तो बट ऑब्वियस था, तो टूटना ही था। तो इंडिया अलायंस पे एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लग गया। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूं क्या है यहां पे कि बीजेपी क्यों बेस्ट है। अब देखिए ये पता है क्या होगा, ये इंडिया अलायंस को बहुत बड़ा झटका है और इस समय नीतीश कुमार के लिए बीजेपी बहुत बेस्ट रहेगी। कैसे झटका है भाई? ये अब इसको, इस मुद्दे को कैश इन किया जाएगा बहुत तगड़े तरीके से, इसको मुद्दा बनाया जाएगा इलेक्शन में कि भाई जिस जो इंडिया को बनाने वाला था वही बाहर आ गया, यानी कि फंडामेंटल प्रॉब्लम है। इससे इंडिया अलायंस बहुत कमजोर हो गया है, ठीक है, क्योंकि भगवंत मान ने बोल दिया कि पंजाब में हम अकेले लड़ने वाले, ममता बनर्जी ने बोल दिया, तो अलायंस कमजोर, लगातार कमजोर होता जा रहा है, दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा है। और नीतीश कुमार के जाने के बाद तो वो बहुत ही ज्यादा कमजोर हो गया है। बट जैसा है वैसा अभी डेढ़ साल बचे हैं बिहार के इलेक्शंस होने में, देखेंगे क्या होगा। बट ये सारे पॉइंट्स हैं जिनको हमको कंसिडर करना पड़ेगा। आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.